एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीतकर इतिहास रचने वाली भारत की पिस्टल निशानेबाज मनु भाकर पेरिस ओलंपिक के समापन समारोह के बाद अपने कोच और मां के साथ भारत वापस लौट आई हैं। समापन समारोह में महिला निशानेबाज मनु भाकर और भारतीय पुरुष हॉकी टीम के अनुभवी गोलकीपर पीआर श्रीजेश ने भारत की नुमाइंदगी की। मनु मंगलवार सुबह दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंची। उन्होंने कहा कि 2028 में होने वाले ओलंपिक में वे और बेहतर करेंगी।
यस आई थिंक उसी के लिए मेहनत करते हैं हम लोग uh, और अगर वो हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। नहीं uh, मतलब कोशिश तो यही रहेगी कि बढ़िया से बढ़िया करेंगे और मेहनत करेंगे आगे और अच्छा करेंगे। मेरी तरफ से तो मैं मेहनत करूँगी पूरी। uh, मैं यही कहना चाहती हूँ कि मतलब अपनी तरफ से तो पूरी uh, कोशिश करेंगे, कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। बाकी uh, देखो अब कैसे होता है।
मनु भाकर के कोच जसपाल राणा ने बताया कि मनु अक्टूबर में होने वाले शूटिंग वर्ल्ड कप में हिस्सा नहीं लेंगी। उनकी नजरें 2026 में होने वाले एशियाई और कॉमनवेल्थ गेम्स पर टिकी हैं।
Now she's taking a break for three months and then she'll start working on the next three months journey.
And sir, World Cup is the next big target.
अभी कुछ नहीं रखा हुआ। Asian Games, Commonwealth Games will be big target and उसके बाद वर्ल्ड कप्स वगैरह जो होंगे, जो कोटा प्लेस मैचेस होंगे, उस पर she will start working on it.
Paris Olympic में भारत ने छह मेडल जीते हैं, तीन मेडल शूटिंग में आए। आजाद भारत के इतिहास में मनु भाकर देश की पहली ऐसी एथलीट हैं जिन्होंने एक ही ओलंपिक में दो मेडल जीते हैं।